हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ दिवाली स्पेशल sweet recipe. दिवाली के इतने बिजी समय में साफ़ सफाई, ऊपर से खाना बनाना, ऊपर से दिवाली के लिए नई नई डिश बनाना, तो उसके लिए मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली फटाफट sweet recipe. इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं है, जो घर में है ना उन्हीं से बन जाएगी। तो देखते हैं कैसे बनाना है। लेकिन आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँगी, जिस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिले और आप लोग मेरे रेसिपीज़ को वॉच कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ पर हमें ये बर्फ़ी बनाने के लिए लेना है मूंग की दाल, धुली हुई मूंग की दाल है जो हाफ कप मैंने ली है और इसको धो के अच्छे से भिगो के और दो घंटे के लिए रख दी थी। उसके बाद इसको अच्छे से दो तीन पानी से धो के और इसको थोड़ा सा मैंने ड्राई कर लिया है। उसके बाद इस तरह से इसको मिक्सर में डाल के हम दरदरा पीस लेंगे। और अगर ये बिल्कुल भी नहीं पीस रहा है तो आप इसमें एक कप दूध डाल के और फिर इसको पीस सकते हैं, पानी नहीं डालना है इसमें। यहाँ पर देखिए मैंने रख दिया है बर्तन गैस के ऊपर और उसमें डाल दिया है एक कप दूध। यहाँ अगर आप दूध मिक्सर में डाल रहे हैं दल, इसको दाल को पीसते समय, तो दूध बाद में आप कम यूज़ करिएगा। यहाँ पर देखिए मैं दो कप दूध डालूँगी इसमें। इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते क्योंकि मैंने पीसते समय दूध नहीं लिया था। गैस का फ्लेम हमें लो पे ही रखना, जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता है तब तक हमको लो पे ही रखना है। और यहाँ देखिए दूध बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लिया है दाल ने, तो हम इसमें एक कप के आसपास दूध और डालेंगे। यहाँ पर इसमें मैं दो कप दूध डाल रही हूँ और उसके बाद इसमें और क्या डालूँगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, देखिएगा पूरी रेसिपी को। यहाँ पर इसमें शक्कर ऐड कर लेते हैं, तो शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ हाफ कप मलाई, ये फ्रेश क्रीम है, घर का जो दूध आता है ना उसी से निकली हुई क्रीम है और उसको डाल दिया है मैंने। तो बस इसको लगातार चलाते हुए इसकी सारी गुठलियों को हमको बिल्कुल मिक्स करना है दूध के साथ में। और कुछ लो फ्लेम पे इसको आपको पकाना है। कुछ समय बाद देखेंगे कि जो सारी गुठलियाँ हैं ना वो अच्छे से मिक्स हो गई और जैसे रबड़ी का टेक्सचर नहीं होता है, रबड़ी बनाते हैं हम, उस तरह का ही इसका टेक्सचर दिखेगा। और यकीन मानिए बहुत टेस्टी लगती है, कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली रेसिपी है। और यहाँ देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। कुछ समय बाद ये एकदम थिक हो जाएगा और इसको जब तक पकाना है तब तक ये ना बर्तन को ना छोड़ दे। तो यहाँ देखिए मैं इसको और अच्छे से लगातार चलाते हुए पका रही हूँ। यहाँ पर इसे पकते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो गए और देख रहे हैं आप, ये देखिए जिस तरह से हाँ दाल का हलवा जो बनता है ना, मूंग की दाल का हलवा, बस उसी तरह से इसका टेक्सचर आया है। लेकिन हम दाल का हलवा नहीं बना रहे हैं, हम इसकी बर्फ़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर एक इंग्रेडिएंट और डालूंगी मैं, तो देख लीजिएगा कौन सा डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं इस झड़ से छुड़ा देती हूँ पूरा जो इसमें बैटर चिपक गया है उसको, और उसके बाद इसको फिर से लगातार चलाते हुए हम अच्छे से पकाएंगे।
यहाँ पर देखिए मैंने डाला है कोकोनट पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और जो जो घी दिख रहा है ना आपको वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा कोकोनट पाउडर। तो यहाँ पर ही आप रेडीमेड ला सकते हैं या फिर आप कोकोनट को मिक्सर में ग्राइंड करके इस तरह से पाउडर बना के डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ हाफ कप ही है ना वही डाला है पाउडर और ज़्यादा नहीं डाला है। अगर आप और अच्छा टेस्ट चाहते हैं तो मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हमने जो क्रीम है ना वो डाली है तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ देखिए काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है, तो गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ। और यहाँ पर मैंने ये बर्तन लिया है जिसमें मैं बर्फ़ी जमाऊंगी। तो यहाँ पर थोड़े से मैंने काजू और बादाम को इस तरह से कूट लिया है, उसके बाद चारों तरफ फैला दूँगी। और जो बर्फ़ी का मसाला है ना वो थोड़ा ठंडा भी हो चुका है, तो अब इसको हम जमने के लिए रख देते हैं। तो इस तरह से चारों तरफ फैलाते हुए मैं इसको अच्छे से जमा दूँगी। तो यहाँ देखिए इस तरह से, या तो आप ना स्पून की मदद से या फिर आप कटोरी की मदद से भी इसको अच्छे से चारों तरफ से फैला सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको फैला दिया, एक जैसा कर दिया है। यहाँ पर मैंने इसको ना एक घंटे के लिए रख दिया था थोड़ा ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसके मैं पीसेस कर रही हूँ, तो बहुत ही अच्छे से पीसेस हो रहे हैं इसके, क्योंकि गरम-गरम में इतने अच्छे से पीसेस नहीं होते हैं। तो यहाँ देखिए ज़्यादा ना तो इसको ठंडा करना है और ना ही ज़्यादा गर्म रखना है, मतलब इतना ठंडा हो गया है कि इसके पीसेस अच्छे से हो रहे हैं देखिए। और खाने में यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो आप इसको दिवाली पे ज़रूर ट्राई करिए, अपने मेहमानों को खिलाइए, खुद खाइए। और इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगी। तो ये जितना सूखेगी ना, जितनी ड्राई होती जाएगी ना, उतना इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। जो दाल मुंह में आती है ना वो काफ़ी टेस्टी लगती है। तो आपको मेरी ये sweet recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।